नमस्कार चुनाव आयोग ने पूरे देश में चुनाव की तारीखों का एलान कर दिया है मध्य प्रदीश में चार चल्णों में वोटिंग होगी और पहले फीस की वोटिंग 19 अप्रेल को होगी यानि अब से ठीक एक महिने बाद लेकिन कॉंग्रेस ने सुबे की सभी 29 सीटों पर प्रत्याशियों का एलान नहीं किया है उसने अभी तक केवल 10 सीटों पर ही अपने उम्मीदबार उतारे हैं जबकि बागी 18 सीटों पर माथा पच्ची जारी है एक सीट कॉंग्रेस ने गजबंधन के तहट समाजवादी पार्टी को दी है जानकारों का कहना है कि पार्टी को ढूंडिने से ही हैवी वेट उम्मीदबार नहीं मिल रहे हैं हालात यह है कि प्रदेश कॉंग्रेस के कई बड़े नामों ने साफ साफ या फिर इशारों में सांसदी का चुनाओ लड़िने से इंकार कर दिया है जिसकी वज़ा से मजबूरी में पार्टी अब अपने कई मौजूदा विधायकों को लोग सब चुनाओ के लिए मैदान में उतारने का मन बना रही है हाला कि पूर्व मंत्री पीसी शर्मा ऐसी किसी बात से इंकार कर रही हैं दूसरी तरह बीजेपी ने प्रदेश की सभी 29 सीटों पर अपने प्रत्याशी उतार दिये हैं दरसल प्रदेश कॉंग्रेस के कई बड़े नेता चुनाओ लड़िने से इंकार कर चुके हैं और कुछ के नाम पर सस्पेंस कायम है जिसमें कमलनाथ, दिगवजे सिंग और जीतू पढ़वारी जैसे नेता शामिल है जो सार्व जनिक मंच से चुनाओ लड़िने से इंकार कर चुके हैं इस मसले पर पूर्मोखी मंदरी दिगवजे सिंग ने अलग ही तरक दिया है उनका कहना है कि मेरे लोग सब चुनाओ लड़िने का सवाल ही पैदा नहीं होता क्योंकि मेरा राज्जी सभा का कारेकाल अभी बचा हुआ है पार्टी आला कमान जिस भी प्रत्याशी को राजगड़ी से उतारेगी उसका मैं पूरी ताकत से समर्थन करूंगा कॉंग्रेस को बोपाल, इंदोर, जबलपूर और गॉालियर जैसी सीटों पर मजबूत प्रत्याशी तलाश है लेकिन बड़े नेताओं के इस रुक से पार्टी आला कमान परिशान है इसी पीच अभी ये खबर भी आ रही है कि कॉंग्रेस ने कई सीटों पर दो से तीन नामों का पैनल तयार कर लिया है जिसमें कई मौजुद अविधायकों के नाम शामिल है कॉंग्रेस के साथ दूसरी दिक्कत ये है कि बीजेपी के महिला आरक्षन बिल और छे महिला उमीदवारों के सामने कॉंग्रेस को बरावरी से महिलाओं को उतारने में मशक्कत करनी पड़े रही है कॉंग्रेस के सामने जिताओं महिलाओं का चयन करना चुनोती बन रहा है दूसरी तरब कॉंग्रेस द्वारा प्रत्याशियों के नामों का एलान नहीं होने पर खुद मुख्य मंत्री मुहने आदाओं ने भी चुट की ली है उन्होंने कहा है कि कॉंग्रेस लगतार वो रॉकेट लॉंच कर रही है जो कभी गंतब्य तक पहुचता ही नहीं है पहले वो विचार कर ले कि किसको लॉंच करना है